जय माता दी friends, welcome to my channel Indian food Ayodhya. Friends, आज मैं आप सभी के साथ गोभी की फिर से एक स्पेशल रेसिपी लेकर आई हूँ। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने गोभी को काट लिया है, उसके बाद पानी गर्म करेंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे और गोभी डाल देंगे और थोड़ी देर इसे गर्म पानी में ही छोड़ देंगे, जिससे कि इसमें अगर कीड़े होंगे तो वो भी निकल जाएंगे और गोभी भी सॉफ्ट हो जाती है। ये देखिए, हमने पाँच मिनट बाद इसे पानी से निकाल लिया है। अब इसे पानी सूखने के लिए थोड़ी देर छोड़ देंगे। अब तेल गरम करेंगे और उसमें हमने प्याज डाल दिया है, तो प्याज को बड़े-बड़े टुकड़ों में काट कर डाल दिया है। और हरी मिर्च ले लेंगे, थोड़ा सा अदरक और लहसुन, इसे भी तेल में डाल देंगे। उसके बाद हमने दो टमाटर ले लिया है, उसे भी इसमें डाल देंगे और थोड़ी देर इसे भून लेंगे तेल में। एक बार इस तरीके से भून कर ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी सब्जी बनकर तैयार होती है। प्याज, टमाटर, अदरक सब कुछ अच्छी तरीके से भून गए हैं। अब इसे हम तेल से निकाल लेंगे और बचे हुए तेल में आलू डाल देंगे और पहले आलू को दो मिनट तक भून लेंगे, उसके बाद गोभी डालेंगे। तो आलू पकने में देर लगती है और गोभी बहुत जल्दी पक जाती है, तो इसीलिए हमने आलू को पहले भून लिया है, उसके बाद गोभी को भून लेंगे। अब फिर से हम कढ़ाई चढ़ाएंगे गैस पर और उसमें थोड़ा सा तेल डाल देंगे। सिर्फ हमने दो चम्मच तेल डाला है। उसके बाद डाल देंगे थोड़े से खड़े गरम मसाले। आपको अगर खड़े गरम मसाले का फ्लेवर अच्छा लगता होगा तो आप डालिएगा, अगर नहीं अच्छा लगता है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। हमने जीरा डाल दिया है एक चम्मच और जो मसाले भून कर रखे हुए थे उसे हमने अच्छी तरीके से पीस लिया है। अब इसमें डालकर भून लेंगे। तो मसाले को हम बहुत अच्छी तरह से भूनेंगे, जब तक कि इसमें से तेल ना छोड़ने लगे तब तक मसाले को अच्छी तरीके से भून लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मसाले अच्छी तरीके से भून चुके हैं। अब इसमें हम सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले डाल देंगे हल्दी पाउडर, उसके बाद डाल देंगे सब्जी मसाला और थोड़ा सा ही हमने डाला है गरम मसाला और थोड़ा सा डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च और एक चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और लो फ्लेम पर एक मिनट तक इसे भून लेंगे। इस तरीके से मसाले ज़रूर भूनिएगा। इस तरीके से बहुत जल्दी मसाले भून भी जाते हैं और बिल्कुल भी इसमें कच्चापन नहीं रहता है और बहुत टेस्टी मसाले बनकर तैयार होते हैं। तो थोड़ा सा पानी हमने डाल दिया है मसाले भुनने के बाद और आप देख सकते हैं कितनी जल्दी मसाला भुनकर तैयार हो गया है। अब इसे भी थोड़ी देर भून लेंगे जब तक साइड से थोड़ा-थोड़ा सा तेल ना दिखने लगे। अब इसमें हम सब्जी डाल देंगे और उसे भी पाँच मिनट तक भून लेंगे मसाले के साथ ही, जिससे कि मसाले का सारा फ्लेवर सब्जी में अच्छे तरीके से आ जाएगा।
और ये देखिए हमने लगातार इसे चलाते हुए भून लिया है। अब इसमें हम गर्म पानी डालेंगे। तो जिस कढ़ाई में हमने तड़का बनाया था उसी में पानी गर्म होने के लिए छोड़ दिया था। और जब जितनी आपको ग्रेवी इसमें चाहिए आप यहीं पर पानी डाल दीजिएगा। अब इसे हमें ढक देना है। तो थोड़ा सा नमक डाल देंगे, यानी स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देना है। अभी हमने मसाले में भी नमक इस्तेमाल नहीं किया था, तो सब्जी के हिसाब से इसमें नमक डाल देना है और इसे ढक देना है। और ढककर हमने आठ मिनट तक छोड़ दिया था मीडियम फ्लेम पर। और सब्जी हमारी अच्छी तरीके से पक चुकी है फ्रेंड्स। और आप सब्जी की रंगत देख सकते हैं, ये बहुत फ्लेवर वाली और टेस्टी सब्जी बनकर तैयार होती है। इसकी खुशबू बहुत ज़बरदस्त आती है। आप ट्राई ज़रूर करिएगा इस सब्जी को। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस करिए फ्रेंड्स, जिससे मेरे आगे आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुँचे और आप मेरी सारी वीडियोस को देख सकें। Thanks for watching. जय माता दी फ्रेंड्स।